अस्सलामुअलैकुम। बिना स्किप करे फुल वीडियो वॉच किया करें। आज आपको Aloo bajji ki recipe बताती हूँ। इसके लिए आलूओं को इस तरह से स्लाइसेस कट कर लेने के बाद इसको पानी में डाल देना। डालकर थोड़ा सा नमक डालकर 10 मिनट तक इसको इस पानी में इस तरह से रख देना और साफ़ कपड़े से इसको सूखा पोंछ लेना। अजवाइन, मसाला, नमक, हल्दी, चावल का आटा, चने का आटा, बेकिंग सोडा। एक बेसन में एक कप चने का आटा इसमें डाल देना और चावल का आटा भी इसमें डाल देना। डालकर थोड़ा सा नमक इसमें डाल देना और नमक इसमें डाल देना, टेस्ट के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। थोड़ा सा मसाला भी इसमें डाल देना, थोड़ी सी अजवाइन भी इसमें डाल देना, बेकिंग सोडा इसमें डाल देना। डालकर पानी से इसको अच्छी तरह से मिला लेना। ये देखिए, पानी डालकर अच्छी तरह से इस तरह से मिला लेना। इसके बाद आलू को, आलू के स्लाइसेस को आटे में डिप करके, ये देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें आलू के Aloo bajji इसमें डाल देना। एक एक करके सब सब Aloo bajji को इसमें डाल देना। ये अच्छी तरह से ब्राउन कलर आने तक इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना। ये देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। Aloo bajji ki recipe आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।